गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए रेलवे का Model set 9। अभी तक आपने पिछले के 8 मॉडल सेट नहीं देखे हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा जो आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो है वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त, प्रयुक्त होती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि हाइड्रोजन। ठीक है, यहाँ अगर हम बात बोरेक्स की कर लेते हैं तो बोरेक्स को बोला जाता है सोडियम, सोडियम टेट्राबोरेट। ठीक है, और ये बोरेक्स का यूज किया जाता है जो पाइरेक्स कांच होता है इसको, इसके स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, मतलब इसको ज़्यादा सामर्थ्य बनाने के लिए बोरेक्स का यूज किया जाता है। अब चलिए अगर हम नाइक्रोम की बात कर लेते हैं तो नाइक्रोम का यूज कहाँ किया जाता है? नाइक्रोम का यूज किया जाता है प्रतिरोधक तार बनाने में। ठीक है, प्रतिरोधक तार बनाने में इसका यूज किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number 2। Question number 2 कह रहा है सौर मंडल की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि कॉपरनिकस ने। ठीक है, अगर हम बात करते हैं सौर मंडल की तो सौर मंडल से एक चीज याद रखिएगा, सौर मंडल में ही समस्त ऊर्जा का स्रोत कौन होता है? समस्त ऊर्जा का स्रोत सूर्य होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि जीरोफाइट्स। ठीक है, अगर हम बात ईपीफाइट्स की कर लेते हैं तो ईपीफाइट्स वो होते हैं जो आश्रय के लिए वृक्षों पर निर्भर होते हैं। आश्रय के लिए वृक्षों पर निर्भर होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं ईपीफाइट्स। अगर हाइड्रोफाइट्स की बात करते हैं तो हाइड्रोफाइट्स होता है जल में उगने वाले पौधे। और अगर सियोकाइट्स की बात करते हैं तो ये होता है छाया में पनपने वाला पौधा। ठीक है, छाया में पनपने वाला पौधा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number 4। Question number 4 कह रहा है लोकसभा में कोरम पूर्ति के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी यानी कुल सदस्यों का 1/10 भाग। ये याद रखिएगा कि 42वां संविधान संशोधन 1976 में कोरम को समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, लेकिन फिर 44वां संविधान संशोधन 1978 में कोरम व्यवस्था को फिर से लागू कर दिया गया, यानी कि कुल सदस्य का 1/10 भाग प्रेजेंट होना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number 5। Question number 5 कह रहा है गांधी जी ने दांडी मार्च 1930 किसके विरोध में किया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी नमक पर टैक्स अधिरोपण के खिलाफ। देखिए गांधी जी 12 मार्च 1930 को, ठीक है, डेट याद रखिएगा, 12 मार्च 1930 को अपने 79 समर्थकों के साथ साबरमती स्थित आश्रम से दांडी की ओर रवाना हो गए थे। ठीक है, और 24 दिन बाद, मतलब 12 मार्च 1930 के 24 दिन बाद यानी 6 अप्रैल 1930 को 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने डांडी पहुंचकर नमक कानून तोड़ा था और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नमक पर टैक्स अधिरोपण। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है भारत में सबसे अधिक किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एलुवियल सॉइल, जिसको अगर हम बोलते हैं क्या, जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, ये भारत के लगभग 22% क्षेत्रफल पे पाया जाता है एलुवियल सॉइल यानी जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, जलोढ़ मिट्टी होती क्या है? जलोढ़ मिट्टी नदियों के द्वारा जो लाई गई मिट्टी होती है उसी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा पोटास की अधिकता होती है, पोटास सबसे ज़्यादा होता है जलोढ़ मिट्टी में। ठीक है, अगर बात हम यहीं पे लैटेराइट मिट्टी की कर लेते हैं तो इसमें आयरन और सिलिका सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, आयरन और सिलिका सबसे ज़्यादा होता है। अगर हम बात काली मिट्टी के बोल करते हैं तो काली मिट्टी को ही क्या बोला जाता है, रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। ठीक है, और इसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है, आयरन, चूना, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम की बहुलता होती है इसमें। ठीक है, और एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है कि काली मिट्टी का रंग काला किसके कारण होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा टिटनेई फेरस मैग्नेटाइट, टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट और जीवांश की उपस्थितियों के कारण इसका रंग काला होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है मानव रक्त में कोलेस्ट्रॉल का समान स्तर कितना होना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी 140 से 180 mg होना चाहिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कंकाल तंत्र के क्या कार्य हैं? तो ये पहला ऑप्शन है इसका, पेशियों को जुड़ने का आधार प्रदान करना, शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करना और शरीर को निश्चित आकार प्रदान करना। तो इसका आंसर हो जाएगा सभी, यानी उपयुक्त सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं मनुष्य में कुल हड्डियां तो 206 होती है। ठीक है, खोपड़ी में 8 हड्डी होती है, सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिज, ठीक है, कान की हड्डी जिसको बोलते हैं, और सबसे लंबी हड्डी होती है फीमर, जिसको कि जांघ की हड्डी बोलते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है पौधे में बाष्पोत्सर्जन की दर को मापने में क्या प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पोटोमीटर। ठीक है, अगर यहीं पे हम बात एमीटर की कर लेते हैं तो एमीटर से क्या नापा जाता है? एमीटर से नापा जाता है विद्युत धारा। अगर बात अल्टीमीटर की करते हैं तो अल्टीमीटर ऊंचाई सूचित करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, अगर बात क्रेस्कोग्राफ की करते हैं तो क्रेस्कोग्राफ पौधे की वृद्धि का करता है। ठीक है, पौधे की वृद्धि का अभिलेखन करने के लिए यूज किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है परंपरागत नृत्य मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केरल। ठीक है, केरल से और याद रखिएगा मोहिनीअट्टम, कथकली और कालीअट्टम, ठीक है, अगर हम बात आंध्र प्रदेश की करते हैं तो आंध्र प्रदेश से याद रखिएगा कुचिपुड़ी। कर्नाटक से याद रखिएगा यक्षगान, कुनीता। तमिलनाडु से याद रखिएगा भारतनाट्यम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है परमाणु के नाभिक में होते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, यानी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगर हम बात करते हैं प्रोटॉन की, तो प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। अगर हम बात न्यूट्रॉन की करते हैं तो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने। अगर बात हम लोग इलेक्ट्रॉन की करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थे जे जे थॉम्सन ने। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, अगर हम बात उत्तर से दक्षिण करते हैं, ठीक है, अगर बात उत्तर से दक्षिण करते हैं तो भारत की लंबाई कितनी है? बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। और पूरब से पश्चिम कितनी है? उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ठीक है, भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो परसेंट है। ठीक है, कितना है? दो दशमलव चार दो परसेंट है। और अगर बात करते हैं तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत कौन सा देश है? भारत सातवां देश है। ठीक है, भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां देश है। अगर हम बात करते हैं कौन कौन है तो याद रखिएगा सबसे पहले नंबर पे है रसिया, फिर कनाडा, फिर चाइना, फिर यूएसए, फिर ब्राजील, फिर ऑस्ट्रेलिया और फिर इंडिया। और इंडिया के बाद कौन है, यानी आठवें नंबर पे कौन है? आठवें नंबर पर है अर्जेंटीना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सतलज नदी पर स्थित है। ठीक है, सतलज नदी पर और याद रखिएगा भाखड़ा नंगल के साथ साथ ही इस पे इंदिरा गांधी नहर परियोजना भी है, साथ ही साथ कोल डैम परियोजना भी सतलज नदी पर ही है। ठीक है, अगर हम बात महानदी की करते हैं तो महानदी से याद रखिएगा हीराकुंड बांध परियोजना है इस पे। सोन की अगर हम बात करते हैं तो सोन से याद रखिएगा बाण सागर परियोजना। ठीक है, बाण सागर परियोजना सोन नदी पर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है बिहार में रोहतास के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शेरशाह। ठीक है, शेरशाह ने ही रोहता, रोहतासगढ़ किला का निर्माण करवाया था और इसी ने ही किला ए कुहना, याद रखिएगा नाम, किला ए कुहना नामक मस्जिद कहाँ, दिल्ली में था, उसका भी निर्माण इसी ने करवाया था। ठीक है, शेरशाह ने ही। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है ऑल इंडिया किसान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लखनऊ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था।
और इसके पहले प्रेसिडेंट कौन थे? सबसे पहले प्रेसिडेंट थे स्वामी सहजानंद सरस्वती। ठीक है, और इसने लाल झंडा को अपना बैनर बनाया था। और ये जो अपना मैनिफेस्टो जारी किया था किसान सभा, उसमें ये लिखा था कि जो जमींदारी प्रथा है उसको ख़त्म कर दिया जाए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सुक्रोज, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सुक्रोज की अगर बात करते हैं तो सुक्रोज में होता क्या है? सुक्रोज 50% ग्लूकोज और 50% फ्रुक्टोज को मिला के बनता है। मतलब अगर आपसे कोई पूछे सुक्रोज, तो सुक्रोज आप कह सकते हैं सुक्रोज में एक अणु ग्लूकोज का होता है और एक अणु फ्रुक्टोज का होता है। सुक्रोज का सूत्र होता है six six H twelve O eleven. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है किस अभिलेख में सती प्रथा की घटना का उल्लेख मिलता है? तो सबसे पहले सती प्रथा का उल्लेख जो मिला था वो ऐरन अभिलेख में मिला था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऐरन अभिलेख। और ये मिला था किसके टाइम में? 510 एडी में मिला था, भानुगुप्त के टाइम में। ये भानुगुप्त कौन था? गुप्त साम्राज्य का एक शासक था। ठीक है, अगर हम बात गुप्त साम्राज्य की करते हैं तो गुप्त साम्राज्य से या, याद रखिएगा कि उसका जो संस्थापक था वो श्री गुप्त था। ठीक है, और एक और चीज याद रखिएगा, गुप्त साम्राज्य का ही एक शासक था कुमार गुप्त। ठीक है, इसी ने ही नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है मानव शरीर के किस हिस्से में सबसे बड़ी संख्या में स्वेट ग्लैंड्स मौजूद होते हैं? स्वेट ग्लैंड्स को हम लोग पसीना ग्रंथि भी बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हाथ की हथेली पर। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि स्वेट ग्लैंड्स और कहाँ कहाँ मौजूद होते हैं तो सबसे ज़्यादा होता है पैर के तलबों में, हथेली में, मस्तक में, गाल में और आर्मपिट में, मतलब काख में सबसे ज़्यादा पसीना होता है, स्वेट ग्लैंड प्रेजेंट होता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है तत्वबोधिनी समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4 देवेंद्रनाथ टैगोर ने। और कब किया था? अठारह सौ उनचालीस में। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 20। भारतीय सिनेमा के प्रथम व्यक्ति जिन्हें ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो इसका जो सही आंसर होगा वो है सत्यजीत रे। ठीक है, इनको कब मिला था? 1992 में। लेकिन देखिए भानु अथैया जो थे उनको उन्नीस सौ तिरासी में मिला था। ठीक है, ये फिल्म गांधी के लिए मिला था इनको, फिल्म गांधी में कस्टम डिजाइन के लिए मिला था। और ए आर रहमान की बात करते हैं तो ए आर रहमान को मिला था 2009 में स्लमडॉग मिलेनियम का एक गाना था जय हो, उसके लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है हीना जायसवाल। ठीक है, अगर हम बात करते हैं हीना जायसवाल तो ये चंडीगढ़ से बिलोंग करती हैं।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध किए गए हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पांचवी अनुसूची, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, पांचवी अनुसूची की बात करते हैं तो इसी में कहा गया है अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण का प्रावधान। ठीक है, अगर हम तीसरी की बात करते हैं तो तीसरे में शपथ का उल्लेख है। अगर हम बात सातवीं की करते हैं तो इसमें केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का बंटवारा है। और अगर हम नौवीं की बात करते हैं तो ये इसके द्वारा क्या है, ये प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, और राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख इसी में है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है लॉर्ड माउंटबेटन ने किस भारतीय नेता को one man boundary one man boundary force कहकर संबोधित किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महात्मा गांधी को। ठीक है, महात्मा गांधी को और बहुत कुछ बोला गया था, वो याद रखिएगा। इनको अर्धनग्न फकीर भी बोला गया था। और कौन बोला था? विंस्टन चर्चिल। ठीक है, इनको महात्मा किसने बोला था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। राष्ट्रपिता किसने बोला था? सुभाष चंद्र बोस ने। और भिखारियों का राजा इसको इन्हें को किसने कहा था? मदन मोहन मालवीय ने। ठीक है, मदन मोहन मालवीय इनको भिखारियों का राजा बोले थे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम अफ्रीकी महासचिव रहे हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बुतरस बुतरस घाली। ठीक है, बुतरस घाली, ये दो बार नाम रिपीट हो गया। और ये कहाँ के थे? मिस्र के थे। और ये छठवें महासचिव थे, 6 नंबर वाले। ठीक है, इनका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ बानवे से लेके उन्नीस सौ छियानवे तक। अगर हम वर्तमान में बात कर लेते हैं तो वर्तमान में अध्यक्ष हैं एंटोनियो गुटेरस, एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, और अगर हम बात कर लेते हैं यूएन की, तो यूएन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और अभी इसके मेंबर कंट्री हैं एक सौ तिरानवे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 25। 25 कह रहा है निम्न में से कौन सा जिगर यानी लीवर का कार्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो प्रजनन होता है वो लीवर का काम नहीं होता है। ठीक है, अगर हम लोग बात लीवर की करते हैं तो लीवर से याद रखिएगा ये सबसे बड़ा ग्रंथि है, सबसे बड़ा ग्रंथि है। ये पीत उत्पादन में भी मदद करता है और साथ ही साथ ये क्या करता है, ग्लाइकोजन का संश्लेषण करता है। ग्लाइकोजन संश्लेषण भी लीवर ही करता है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कि तास कहाँ की समाचार एजेंसी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रसिया, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगर हम लोग बात जर्मनी की करते हैं तो जर्मनी की समाचार एजेंसी को बोला जाता है डीपीए।
अगर हम लोग फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस के जब समाचार एजेंसी को बोला जाता है एएफपी। अगर हम बोलते हैं ईरान को तो ईरान को बोला जाता है इरना, I R N A, IRNA. ठीक है, अगर हम लोग बात अपने देश भारत की कर लेते हैं तो याद रखिएगा भारत के जो समाचार एजेंसी है उसको बोला जाता है PTI, press trust of India. साथ ही साथ बोला जाता है दूसरा एक है समाचार भारती, उसके बाद एक है UNI, United News of India. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है समर्पित ग्रामीण विकास योजना यानी आईआरडीपी, आईआरडीपी को इंग्लिश में बोला जाता है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम का मुख्य लक्ष्य है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले परिवार को रोजगार दिलाना। और इसका गठन कब हुआ था आईआरडीपी का? 1978 में। ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ? इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है निर्धनता का दुष्चक्र दुष्चक्र की अवधारणा संबंधित है किससे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, रैगनर नक्शे से। ठीक है, याद रखिएगा भारत में जो गरीबी ज्ञात करने की विधि है वो कौन सी विधि है? वो है head count method. Head count method, इसी मेथड से भारत में गरीबी का आकलन किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन नरमपंथियों में नहीं थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक थे किसमें? तो ये नरमपंथी में नहीं, ये गर्मपंथी में थे। गर्मपंथी में याद रखिएगा मेन रूप से थे लाल बाल पाल। ठीक है, अगर लाल से बोला जाए तो लाला लाजपत राय, पाल से बिपिन चंद्र पाल और बाल से बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, अगर हम बात बाल गंगाधर तिलक की कर लेते हैं तो सबसे पहले इन्होंने ही स्वराज की मांग स्पष्ट रूप से किया था। ठीक है, और इन्होंने ही कहा था कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। और एक नाम यहाँ और याद रखिएगा, बेलेंटाइन, बेलेंटाइन सिरोल। ठीक है, ये जो बेलेंटाइन सिरोल थे इन्होंने बाल गंगाधर तिलक के बारे में कहा था कि ये भारत में अशांति का जन्मदाता है। ठीक है, ये भारत में अशांति का जन्मदाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। तो देखिए इसका ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अगर हम बात करते हैं तो वो था 2007 से लेके 2012 तक। ठीक है, अगर हम बात करते हैं 2007 से लेकर 2012 तक जब ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना थी तो उसमें तीव्रतम एवं समावेशी विकास इसका मुख्य लक्ष्य था। क्या था? तीव्रतम एवं समावेशी विकास।
तीव्रतम एवं समावेशी विकास। और सबसे ज़्यादा वृद्धि दर भी अगर कहीं हुआ था तो वो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में ही हुआ था, वो था एट दशमलव थ्री परसेंट का विकास दर हो गया था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। जितनी भी पंचवर्षीय योजना है सबसे ज़्यादा विकास दर ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है, भारतीय सेना में अफसर और महिला शांति शांति दूत उत्तराखंड की किस मेजर को संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year से सम्मानित करेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सुमन गबनी। ठीक है, अगर हम लोग बात कर लेते हैं सुमन गमनी की, तो सुमन गमनी के साथ साथ एक ब्राजील की भी सैन्य कमांडर हैं कार्ला मेंट डीरो डे कास्को, इनको भी मिला है। और ये पहला ऐसा बार है जब किसी भारतीय को शांति रक्षक, जब किसी भारतीय शांति रक्षक को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है, किस राज्य ने ग्यारह सौ दुर्लभ पौधे को विलुप्त होने से बचने के लिए अपने संरक्षण प्रयासों को उजागर करने वाली रिपोर्ट प्रकाशित की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड से याद रखिएगा, उत्तराखंड ने अभी हाल ही में एक होप पोर्टल लॉन्च किया है बेरोजगारों के लिए। ठीक है, और एक दृष्टि पोर्टल भी लॉन्च किया है। किसके लिए? कोरोना वायरस से रिलेटेड कोई भी जानकारी होगा तो दृष्टि पोर्टल पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग बात उत्तराखंड की करते हैं तो यहाँ के सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, और यहाँ के अभी जो राज्यपाल हैं उनका नाम है बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर twenty three, thirty three कह रहा है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रवासन आयोग की स्थापना की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बारे में और याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश ही वर्चुअल अदालत के तहत सुनवाई करने वाला पहला राज्य है। ठीक है, उत्तर प्रदेश ने ही जियो टैग कम्युनिटी किचन लागू किया है। ठीक है, और इसने एक प्रवासी राहत मित्र ऐप भी लॉन्च किया है। ठीक है, यहाँ के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। क्लियर है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है, हाल ही में किस राज्य सरकार सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राजस्थान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगर हम लोग बात राजस्थान की करते हैं तो राजस्थान से और याद रखिएगा कि ये इन्होंने एक राजकॉप सिटीजन ऐप भी लॉन्च किया है। ठीक है, इन्हें एक स्माइल नामक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है। ठीक है, अगर हम बात राजस्थान की करते हैं तो यहाँ के सीएम है अशोक गहलोत ठीक है, और यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा। क्लियर है। चलिए साथ ही साथ यहाँ याद रखिएगा राजस्थान में घाना पक्षी विहार है, रणथंभौर अभयारण्य है और कुंभलगढ़ अभयारण्य भी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। कह रहा है हाल ही में किस राज्य ने अपने अस्पतालों में ऑक्सीजन पाइपलाइन प्रणाली की स्थापना की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बिहार। ठीक है, अगर बिहार की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नर है फागू चौहान, यहाँ लोकसभा में 40 सीट है और विधानसभा में 243 सीट है। अगर हम बात करते हैं तो बिहार से और भी कुछ योजना याद रखिएगा। एक है जल जीवन हरियाली अभियान, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री वृद्ध जन पेंशन योजना और पत्रकार सम्मान योजना। ठीक है, और वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी कहाँ है? बिहार में ही है। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी 1942 में। और किया था किसने? कैप्टन मोहन सिंह ने। और फिर बाद में जाके इस आईएनए की कमान सुभाष चंद्र बोस ने संभाल लिया था। और कब संभाला था? उन्नीस सौ बयालीस, दो जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था, उसका अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Mahatma Gandhi. ठीक है, देखिए हुआ क्या था कि तुर्की के खलीफा के पक्ष में भारतीय मुसलमानों द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस में खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस में मोहम्मद अली शौकत अली ने अबुल कलाम के नेतृत्व में यह खिलाफत आंदोलन चलाया था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं और फिर 23 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को हिंदू और मुसलमान के संयुक्त कॉन्फ्रेंस हुई, जिसके बाद अध्यक्षता महात्मा गांधी को दे दी गई थी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 38, वो है पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी चंद्रबरदाई। अगर हम चंद्रबरदाई की बात करें तो ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय के राजकवि थे और ये पृथ्वीराज रासो को ही हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी कहा गया है। हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी कहा गया है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है क्वेश्चन नंबर 39, पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियां हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा नर्मदा और ताप्ती, जो दोनों हैं वो दोनों पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं। ठीक है, अगर हम लोग बात नर्मदा की करते हैं तो नर्मदा अमरकंटक से निकलती है। ठीक है, और ताप्ती की बात करते हैं तो ताप्ती एमपी के बैतूल जिले से प्रारंभ होती है और दोनों जाके गिरती कहाँ है? दोनों जाके गिर जाती है अरब सागर में।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कह रहा है निम्न में से कौन सा वित्तीय संस्थान विश्व बैंक समूह से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है एशियाई, ऑप्शन नंबर सी यानी आईबीआरडी। ठीक है, अगर हम लोग बात एडी आईएमएफ की करते हैं तो आईएमएफ क्या है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, 1945 में बना था ये, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। अगर हम एडीबी की बात करते हैं तो ये है एशियाई विकास बैंक, ये उन्नीस सौ छियासठ में बना था और इसकी रात इसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में। अगर आईबीआरडी की बात करते हैं तो ये है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, ये 1945 में बना था, इसका भी हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। और आईडीए की बात करते हैं तो ये है अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद, जिसका 1960 में गठन हुआ था और इसका भी हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आईबीआरडी। क्लियर है? चलिए, आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Ab padhega india को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। इस टे, इस का टेलीग्राम ग्रुप जो होगा वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। Thanks for watching.